आज इस वीडियो में फ्रेंड्स समार पास OPPO का E59 5G है इस वीडियो के दर आपको बताएंगे इसी फॉन के टॉफ 65 प्लस टिप्स और कुछ एडिन फीचर जिनका यूज़ करके आप इस फॉन को काफी बढ़िया से यूज़ कर सकते हो और शॉटकर तरीके से यूज़ कर स सकते हो इस तरह से आप B को बना दीजिए अब आपकी फ्लेशलेट अन हो जाएगी इसके लाबा बहुत सारी ऐसे ही आपको फीचर देखने को मिल जाएंगे जैसे कि इस फॉन को पर्चेस करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूसपल हो सकती है तो चलिए इस वीडियो को बिना टाइम बेस करती है आप इस फोन के इसकीन को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं जैसे कि जो आपको apps देखने को मिलते है इनका आप सेप चेंज कर सकते हैं इसके लाबा इनका color बगयर आप चाहिए तो आप बहुन भी बदल सकते है टेक्स का जो नेम रहता है आप यहां पर भी आप बदल पाओगे तो इनको आप सेट करना चाहते हो तो इस पॉन की सेटिंग में जाहिए यहां पर जाने के बाद आपको देखने को मिल जाता है बॉल पेपर एंड इस्टाइल इस पर क्लिक कर लिजिए फिर अगर आपको आइकन का अगर इनमें से आपको सेट करना हो तो आप कर सकते हो इसके लाबा क्लिक करने की बाद आपको डिफरेंट आइकन इस तरह से रिशाइज कर सकते हो तो काफी अच्छी कस्टमाइज आपको यहां पर देखने को मिल जाएँगे जो भी आपको अच्छा लगता है उसको आप इस समय ब्लू कलर का है, अगर चाहें तो आप इसे चेंज करके रख सकते हैं, इसके लिए आपको कलर यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, अब आपको डिफरेंट कलर आप यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, अब किसी भी कलर को अपने सेलेक किया, तो यहाँ पर आप इसके से कस्टमाइज कर पाएंगे, जैसे कि आप पेज को चेंज करते हैं, तो आपको एक नॉर्माली पेज देखने को मिलता है, अब यहाँ टैंजिसन को एड कर सकते हैं, जिसके लिए इसके लिए पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, साइड करने पर आपको टैंजि यूज आपको मिल जाता है, इसके लिए इसके लिए इसके लिए पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद साइड कर लीजिए, जिसके लिए इसके लिए इसके लिए पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद साइड करने पर मिलेगा, जिसके लिए इसके लिए इसके तो इस phone के screen को double tap करके on भी करा सकते हैं कुछ इस तरह से तो आप इस feature को भी on कर पाएंगे, इसको on करने के लिए इस phone की setting को open कीजिए, setting को open करने के बाद इस तरह से इसको scroll कर लिजिए, additional setting पर click करने के लिए आपको यहाँ पर मिलेगा gesture and motion यहाँ क्लिक करना होगा, फिर skin of gesture पर click कीजिए, अब आपको यहाँ पर यह feature देखने को मिल जाता है, इसको on करकर रखना होगा, अब कभी भी आपका split screen on हो जाता है, background में आप चाहें तो दो apps को कुछ इस तरह से open करा सकते हैं, तो देख सकते हैं, प्ले स्टोर के साथ हमने YouTube को open कर लिया है, अगर आप चाहें तो कुछी एक apps को resize भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको एक app जादे एरिया में use करना हो, तो इस तरह से click कराकि भो भी कर सकते हैं, अगर उपर वाले को नीचे करना हो, तो आप यहां click करने के बाद उसको भी कर पाऊगे, तो यह काफी अच्छा feature आपको इस phone में देखने को मिल जाएगा, अगर कभी भी आपको dual app की जरूरत पढ़ती है, dual app यूज करना हो, तो आप इस तरह से phone में dual app यूज क आपको home screen पर देखने को मिलते हैं, आप किसी को भी rename कर सकते हैं, जैसे कि आपका Facebook, Facebook नाम से देखने को मिलता है, तो इसको पर आप long time प्रेस कीजिए, आप एडिट देखने को मिल जाएगा, इस पर click कर लीजिए, अब Facebook चाहते है, आप आपके नाम से सुह हो जानी चाहिए and floating window में उन apps को use कर सकते हैं, जैसे कि आप किसी apps के अंदर हैं, वहाँ पर आप आपको use करना है, तो floating window की मतद से आप बहुत आसानी से उसका use कर सकते हैं, जिसके लिए iPhone की setting को open करने के बाद इस तरह से इसको scroll कर लीजिए, scroll करने पर special feature पर click दीजिए, जिसके बाद smart sidebar आप English में या फिर English से हैं, आप Hindi में set करना चाते हैं, सब कुछ transfer आप यहां बहुत आसानी से कर पाएंगे, file menu को open करना हो, calculator बगएरा, इसके लाबा edit पर click करने के बाद, आप अपना favorite apps यहां पर डाल सकते हैं, जैसे कि हमने chrome को set किया, इसके लाबा camera apps हमें ज़्यादा use रहता है इस फोने फेंट्स आप साथ different तरीके से skin sort को ले सकते हूँ, जैसे कि पहला रहता है, phone का down button and power button एक साथ press करने पर skin sort, तो आप देखोगी, skin sort मिल जाएगा, अगर आप चाहें तो इस फोन में 3 finger से down करने पर भी skin sort को बना सकते हैं, अगर आपको लेना है long skin sort, तो आप वो भी skin sort save हो जाएगा, आपको इस फोन में crop skin sort का यह feature देखने को मिल जाता है, जैसे कि केवल इस area का skin sort चाहिए, तो skin पर 3 finger से hold कर लीजे, अब जिस area का skin sort चाहते हैं, अब आप अपने तरह से select कर लीजे, जो भी आपको जिस area का skin sort चाहिए, इसके लाबा आपको edit option देखने को मिल सकते हो, जिसके लिए skin पर आपको 3 finger से hold करना होगा, बीच वाली option को क्लिक करने के लिए, आप gold type skin sort कुछ इस तरह से बना सकते हो, इसके लाबा आप चाहिए, इस phone में आपको अपने हिसाब से hold कीजे, अब आपको यह option select कर लेना होगा, अब जिस area का skin sort चाहते हो, आप आप पर आपनी finger से इस तरह से select कर लीजे, तो कुछ इस तरह से भी skin sort आपको मिल जाएगा, इस phone का जो control center आपको देखने को मिलता है, यहाँ पर जब आप इसको open करते हैं, तो यहाँ पर भी आपको skin sort मिल जागा, यहाँ क्लिक करके भी इस phone में skin sort आप बना पाओगे, इस phone में Google कर डाइलर देखने को मिलता है, तो call को record होते समय आपको call announcement सुनाई देता है, तो आप चाहें तो उसको बंग भी करके रख सकते हैं, तो आप चाहें तो इस phone में Google डाइलर को हटा कर सकते हैं, ओ डाइलर क्योंकि ओपो के phone में आप install करके बहुत आसानी से उसका use कर पाएंग तो इसके लिए phone की control center को open करने के बाद 3.00 पर जाईए, एड़ी title पर क्लिक करना होगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है screen recorder तो इसको आप ऊपर की side में पहले add कर सकते हैं, अब screen की record की setting करने के लिए अफिर screen को record करने के लिए इसकी उपर आप long time press कर लिए, screen recording आप यहाँ से बहुत आसानी से कर पाऊगी, जैसे की sound आपको record करना हो, एक साथ definition को आपको set करना हो, वो सब आप बहुत आसानी से कर सकते हो, screen को record करने के लिए यहीं से आप क्लिक करके screen को record करा पाऊगी, by default यह feature भी spawn में मिल जाता है, इस phone में अगर आप photo या video को hide करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, by default यह भी feature मिल जाएगा, जिसके लिए phone का जो गैलरी है, photo नाम की वो आपको open कर लेनी है, अब तीन option देखने को मिलेंगे नीची के side में, किसी के उपर आप long time प्रेस कीजिए, जिसके आपको एक privacy lock set करना होगा, privacy lock set करने के बद आप बहुत आसानी स यहां पर अपने photo और video को hide कर पाऊगे, तो privacy lock जो भी आप set करना चाहते है, इस तरह से click करके इसको set कीजिए, security question में अपना नाम set करके इस icon पर click कीजिए, अब आपको जो भी photo hide करना हो, उसके लिए उसके उपर आप long time प्रेस कर लिजिए, hide का फ्यूचर देखने को मिल जा स्मार्ट call की feature देखने को मिल जाते हैं, जिनका use करके आप अपनी phone की call को smart बना सकते हो, smart call बनाने के लिए phone की setting में जारने के बाद इस प्रेस को scroll कर लेजिए, आपको देखने को मिल जाएगा, additional setting इस प्रक्लिक कीजिए, gesture and motion देखने को मिलता है, इस प्रक्लिक करेंगे, त आपको दूसर feature देखने हो मिलता है, auto switch to ear receive का, अगर आप इस feature को on कर देते हैं, तो आपकी किसी number से hand free पर बात हो रही है, और hand free से बात होते हुदे, आप पने phone को कान की ओ ले गए, तो hand free speaker आपका automatic बंद हो जाएगा, कान बाला receiver मा automatic आवाज आना शुरू हो जाता है, तो इ eyes to wake up feature देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको on करने पर क्या होगा, आपका phone screen off होगा, कुछ इस तरह से phone कुछ इस तरह से table पर रखा होगा, जैसे आप table पर रखी हूँ phone को pick up करेंगे, phone का screen automatic on हो जाएगा, इस phone में lock screen से बहुत सारे apps को आप control कर सकते हैं, बहुत सारे gesture को add कर सकते हैं, इनको set करने के लिए, इस phone की setting को open कीजिए, इसको open करने के लिए इस तरह से call कर लेजिए, आपको additional settings होगा, इस पर click करके आपको मिल जाएगा gesture and motion, इस पर click करना होगा, फिर आप यहाँ पर देख सकते है, skin off gesture के लिए, यहाँ क्लिक क जाएगा, गाने को आप lock, skin साई, next कर सकते हैं, जिसके आपको इस तरह से click करना होगा, आपको इस तरह से click करना होगा, गाने को पीछे करना होगा सकते हैं, इसके लबह आप lock, skin पर Allah की camera apps को open कर पाएंगे, जिकी यहीं पर आपको feature देखने को मिल जाता है, जिसके लिए करने के बाद आप लॉग स्कीन पर ही अपनी स्कीन पर इस तरह सभी बना दीजिए फ्लैस्ट राइट अन हो जाएगी इसके लाब आप को और फीचर मिल जाएगे जैसे कि आपको यहां पर यूडू एप ओपिन कराना हो लॉग स्कीन से ही तो ट्रो एक फीचर देखने को मिल जाएगे इनमें सक्क्रिस एप्स को आप उपन करना चाहते है बनाने पर वह आप सेलेक्ट कर सकते हैं जैसे कि हमने ख्रोम को सेलेक्ट किया अब लॉग को स्कीन पर जो हम एबनाएंगे तो हमारा ख्रोम एप ओपन हो जाएगा कुछ और वी फीचर मिल जाएगे जैसे कि कर सकते हैं M मिल जाते हैं ज्से को पर फोन को अपन को यहां पर आपको एक साथ बाने पर यह option देखने को मिलते हैं अगर आप इसको सटेंग करना चाहते हैं तो corr स्कॉल कर लीजेए एडीसनल सैटिंग पर ऐट करने के बाद आपको देखने को मिलते हैं आप चाहाएं तो इने हटा सकते हैं लगा सकतें इस प् Alrighty सब्हुन देखने मिल साइब इसके लाँँ कर आप यूज्चर का पीचल हो को मिलेगा तो उसको अन करने के लिए इस फून की सेटिंग को उपिन कीजिए यहां सा स्कॉल करने के बाद एड़सन सेटिंग पर क्लिक करके सिस्टम नाइविएसेंद पर क्लिक कीजिए आप आपको दोहनी ऑफ्सन देखने को मिल जाते हैं आपको क्या सैट करना होगा जो की काफी अच्छा फीचर है अब जैसे कि आप यहां पे बहुत सारी एप्स का यहां पे background के अंदर काम कर रहे हैं जैसे कि आपका Bluetooth open है और यहां पर आपकी डायलर बगर सबी open है आप इस तरह से उनको open करके रखते हैं अब किसी एप्स के अंदर आप काम कर रहे हैं तो द क्लिक करना होगा अब आपको मिल जाता है one-handed mode इस पर क्लिक करने के वाद आपको यह feature on कर लेना है अब कभी भी आपको अपने phone one-handed से यूज करना हो तो इस तरह से आपको क्लिक करना होगा तो आपका phone one-handed mode पर on हो जाता है अगर चाहें तो इस फुल screen में कर सकते हैं जिसके लिए blank area में क्लिक कर आके आप इसको full screen में भी लापाएंगे इस phone background में जो आप apps का यूज कर रहे होते हैं तो यहां पर जो भी apps रहते हैं उनका content से होता है आप चाहें तो इस content को height करके रख सकते हैं जिसकलिए three dot पर click करने के बदद content पर आपको क्लिक करना है तो इसका content सो नहीं होगा इसके लावा आप जो भी background में apps का यूज कर रहे हैं और उनमें से किसी भी apps को आप यहां पर floating window में यूज करना चाहते हैं तो इस तरह से recent बटन को press किजी कुछ इस तरह से फिर आपको उसकी ही उपर इस तरह से क्लिक करना हुगा यहां 3.0 पर जिसके बद आपको मिल जाएगा floating window इस पर आपको क्लिक करना रहेगा तो यह आपका apps कुछ इस तरह से open हो जाता है अब background में किसी भी कर पाएंगे इस फोन मों otg का भी support देखने को मिल जाता है अगर otg यूज करना चाहते इस फोन का तो पहले तो जाना होगा phone की setting में जिसे on करने के बाद इस फोन मों आप otg का use कर पाए हुए तो इसको on करने के लिए इस phone की setting में जाने को स्कॉल करने पे मिलेगा additional setting इस पर सकते हैं जिसके फोन के camera apps को open करने के बाद three dot पर क्लिक कीजिए यहां आपको setting icons हो जागा इस पर क्लिक करना होगा इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर देखने को मिल जाता है तो यह काफी different features पर में आपको देखने को मिल जाएंगे जिनका आप यूज कर सकते हैं आसा करते हैं friends आपको यह वाला वीडियो काफी अच्छा रागा होगा वीडियो चला हो तो वीडियो को लाइक से हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बाले इक प्रैस करना ना भूले है तो चली friends मिलते हैं एक और नहीं वीडियो के साथ